Hello friends, welcome to Hemanshi's world. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सी रेसिपी लेके आई हूँ।
तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस प्याज की कचौरी की रेसिपी। ये देखिए, ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस है, बिल्कुल क्रंची करारी, इसका कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। ये देखिए, मैं इसको खोल के भी दिखाती हूँ। और इसके अंदर देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से मसाला भरा हुआ है और इसका जो मसाला है वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। बहुत ही आसान तरीके से हम इसे बनाएंगे। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात यह है कि इसके अंदर हमने गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है। ये पूरी तरीके से मैदे से नहीं बनी हुई है, तो थोड़ी बहुत ये हेल्दी भी है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर क्लिक कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, व्हाट्सएप एंड फेसबुक ग्रुप्स में। कमेंट करके मुझे ज़रूर से ज़रूर बताइएगा और एक बार तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ये लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको सारे लेटेस्ट वीडियोज़ की अपडेट मिलती रहे। और ये बिल्कुल फ्री है।
तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। Let's start it.
तो फ्रेंड्स, प्याज की ये टेस्टी डिलीशियस कचौरी बनाने के लिए यहाँ पे पहले हम मसाला बना लेते हैं। तो कढ़ाई के अंदर मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। इसके अंदर हम चुटकी भर हींग डालेंगे, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा डाला है मैंने और आधा छोटा चम्मच ही इसके अंदर राई के दाने मैंने डाले हैं। इसको हम अच्छे से चटका लेंगे और इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे छः से सात मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट के। प्याज मेन चीज़ है इसके अंदर। और इसको अभी हम भून लेंगे मीडियम से हाई फ्लेम के ऊपर। और इसको हमें ब्राउन कलर बिल्कुल भी नहीं देना है फ्रेंड्स, हल्का सा गुलाबी होने तक सेकना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़े से श्रिंक हो गए हैं प्याज और इसको मैं थोड़ा सा और सेक लूँगी। ये देखिए हल्का सा गुलाबी कलर आ गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़े से ब्राउन होने शुरू हो गए हैं। अब इसमें मैं थोड़ी सी लौंग डाल रही हूँ, दो से तीन, और काली मिर्ची के दाने डाल रही हूँ दस के करीब। इससे बहुत ही अच्छा स्पाइसी टेस्ट आएगा इसके अंदर। तो इसको मिक्स कर लेंगे और हल्का सा पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हम इसके अंदर बेसन डालेंगे। बेसन से बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आएगी और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच के करीब बेसन डाला है और इसको मिक्स कर लेंगे और हल्का सा हम पका लेंगे। बेसन बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है, इससे बस हल्का सा स्वाद अच्छा आएगा और बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी। और बेसन को हल्का सा सेकने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चार मीडियम साइज़ के आलू बॉईल किए हुए और इस तरीके से मैंने मैश करके इसके अंदर डाल दिए हैं। इसको मिक्स कर लेंगे और मीडियम आंच पे इसको हल्का सा पका लेंगे। ये देखिए, इसके बाद मैं इसके अंदर मसाले डाल लेती हूँ। तो वन फोर्थ चम्मच के करीब मैंने हल्दी का पाउडर डाला है, आधा चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, आधा छोटा चम्मच ही इसके अंदर मैंने भुना पिसा ज़ीरा डाला है, एक चम्मच इसके अंदर अमचूर भी मैंने डाल दिया है। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ garam masala आधा छोटा चम्मच। तो थोड़े से मसाले हैं बस जिनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, इस मसालों के साथ इस आलू और प्याज को हमें भुनना होगा पाँच मिनट के लिए, बिल्कुल धीमी आंच पे।
इससे पहले भी फ्रेंड्स मैंने kachori की रेसिपी आपको बताई थी और आप सब लोगों ने बहुत पसंद की थी। वो kachori फ्रेंड्स मैंने पूरी तरीके से मैदे से बनाई थी और बहुत सारे मुझे कमेंट्स आए थे कि मैडम क्या हम गेहूँ के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं kachori में, तो आज मैं आपके लिए वही रेसिपी लेके आई हूँ। I hope आपको पसंद आएगी। इसके बाद इसके अंदर नमक डाल देंगे। अभी तक मैंने इसके अंदर नमक नहीं डाला था, तो अब नमक डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। ये मसाला देखिए हमारा रेडी हो गया है। इसके अंदर मैं हरा धनिया डालूँगी और गैस को बंद कर दूँगी। इसको हम ठंडा होने देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स kachori के लिए डो बना लेते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है एक cup के करीब maida. और आप सोच रहे होंगे ये फिर से maida यूज़ कर रही है, तो रुकिए, यहाँ पे मैं एक cup के करीब ही गेहूँ का आटा ले रही हूँ। ये जो रोटी बनाते हैं वो वाला आटा है। और फ्रेंड्स ये मैंने दोनों बराबर पोर्शन में लिए हैं। इसके अंदर मैं नमक डाल दूँगी स्वाद अनुसार और इसके साथ साथ मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वन फोर्थ चम्मच के करीब ajwain के दाने। इसको क्रश करके इस तरीके से डाल देंगे। तो फ्रेंड्स इसके अंदर हमें दोनों आधा आधा ही इस्तेमाल करना होगा। अगर आप पूरी तरीके से आटे का यूज़ करेंगे तो kachori बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी, तो आप आधा maida यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसको अभी मैंने मिक्स कर लिया है और इसके अंदर हम डालेंगे वन फोर्थ cup के करीब oil. तो इसको मिक्स कर देंगे, इससे खस्ता बनेगी हमारी kachori है जो। और इसको हाथ से मसल मसल के एक साथ कर लेंगे ताकि oil है जो वो पूरी तरीके से आटे में मिक्स हो सके। ये बहुत ही ज़रूरी है ताकि आपकी kachori खस्ता बने। तो फ्रेंड्स अब हम नॉर्मल पानी का यूज़ करके इसकी मीडियम थिकनेस वाला डो बना लेंगे। मतलब इसका बहुत ही ज़्यादा टाइट आटा हमको नहीं बनाना है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट आटा भी नहीं बनाना है, हमको मीडियम आटा बनाना है जैसे पराठे वगैरह के लिए बनाते हैं। तो थोड़े थोड़े पानी का यूज़ कीजिए और इसका डो बना लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने डो बना लिया है और इसको अभी हम ढक के रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे पंद्रह मिनट के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स पंद्रह मिनट हो गए हैं। पंद्रह मिनट के बाद इसको डो को हम एक बार अच्छे से मसल के चिकना कर लेंगे और ये बहुत ही टेस्टी kachori बनेगी। तो अभी डो को मैंने मसल के चिकना भी कर लिया है। इसको अभी मैं डिवाइड कर देती हूँ, इसकी लोइयाँ तोड़ लेती हूँ। तो देखिए मैंने जितनी पराठे के लिए हम लोई तोड़ते हैं उतना ही लोइयाँ तोड़ ली हैं इसके लिए। और इसके बाद देखिए मसाला भी हमारा ठंडा हो गया है, तो मसाले के भी हम बॉल्स बना लेंगे भरने के लिए ताकि हर kachori के अंदर एक जितना मसाला आए और बिल्कुल भी कमी ना लगे मसाले के अंदर। तो ये देखिए हमने इस तरीके से बॉल्स बना लूँगी। ये बहुत ही टेस्टी kachori बनेगी फ्रेंड्स, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए मैंने मसाले की भी बॉल्स बना ली हैं और चलिए अभी हम कचौरियाँ बेलना शुरू करते हैं। तो इसको बेलने के लिए फ्रेंड्स मैं हाथ में इस तरीके से इसको चकरी बना लूँगी और इसको गोल गोल घुमाते हुए इस तरीके से होल क्रिएट कर लेंगे। ये बिल्कुल Halwai style है। इस तरीके से अगर आप मसाला भरेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मसाला आपकी kachori में भर जाएगा और बिल्कुल भी kachori में क्रैक्स नहीं आएंगे, टूटेगी नहीं। तो इस तरीके से देखिए एक्स्ट्रा आटा है जो ऊपर से हटा दीजिए। ये देखिए बिल्कुल क्रैक फ्री आपकी kachori बनके तैयार हो गई है और बहुत सारा मसाला इसके अंदर भरा है, तो बिल्कुल भी kachori फीकी नहीं लगेगी आपकी। थोड़ा सा हाथ से फैला दीजिए।
जैसे वीडियो में मैं बता रही हूँ, सेम इस तरीके से करना है। हाथ से बीच में दबाव डाल के थोड़ा सा आप प्रेस कर दीजिए ताकि फूले भी कचौरी हमारी। तो मैं एक कचौरी और आपको बना के बता देती हूँ। इस तरीके से देखिए गोल गोल घुमाते जाइए, मसाले को नीचे दबाते जाइए और एक्स्ट्रा आटा है जो वो हटा दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपकी बहुत ही अच्छे तरीके से कचौरियाँ भर के तैयार हो जाएंगी मसाले से। बीच में से प्रेस कर लीजिए ताकि फूल जाए तेल में डालने के बाद। तो चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने oil गरम करने रखा है, इसको चेक कर लेते हैं हम थोड़ी सी लोई डाल के। मीडियम आंच पे आपका गरम होना चाहिए तेल, बहुत ज़्यादा हॉट oil में नहीं डालना है हमको इसको। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कचौरियाँ भी तैयार हैं और मैं तीन से ज़्यादा कचौरियाँ एक बार में नहीं तलूँगी क्योंकि कढ़ाई छोटी है मेरी। तो यहाँ पे देखिए बीच में थोड़ा सा दबा के और कचौड़ियों को हम डाल देंगे। थोड़ा सा बीच में से दबाने से आपकी कचौड़ियाँ बिल्कुल फूली फूली बनती हैं। तो अभी आप देखिएगा सारी कचौड़ियाँ ऊपर अपने आप से तैरने लग जाएंगी। तो एक तरफ हल्का सा सेकने के बाद फ्रेंड्स उनको पलट देंगे हम। और आप देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये ऊपर तैरने लग गई हैं, अपने आप से कचौड़ी फूल के ऊपर तैरने लग जाती है। और अगर आपकी कचौड़ियाँ फूल गई हैं तो बहुत ही क्रंची और टेस्टी बनेंगी। ये देखिए, देखने में इतनी ब्यूटीफुल हैं, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली हैं ये। राजस्थान की मशहूर कचौरियाँ हैं, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसके अलावा और भी टेस्टी डिलीशियस रेसिपीज़ देखनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक्स दिए हैं, ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कचौरी बहुत ही क्रिस्पी गोल्डन फ्राई हो गई है, इनका कलर बहुत ही अच्छा आया है। तो अभी मैं निकाल लेती हूँ इनको। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही कुरकुरी टेस्टी फूली फूली प्याज की कचौरियाँ बनके तैयार हैं। I hope आपको इनकी रेसिपी पसंद आएगी। ये देखिए खोल के दिखाती हूँ, बहुत ही गर्मा गर्म ये कचौरी है और अंदर जो मसाला है वो बहुत ही चटपटा है, टेस्टी है। ये कचौरी देख के अगर आपके मुंह में पानी नहीं आ रहा है तो कुछ तो गड़बड़ है, बहुत ही टेस्टी है। और सबसे बड़ी बात है इसके अंदर हमने गेहूं के आटे का भी यूज़ किया है। तो देखा आपने, बहुत ही इजी था इसे बनाना, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके अलावा और भी टेस्टी डिलीशियस रेसिपीज़ देखनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट में मैंने लिंक्स दिए हैं, चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कीजिए। शेयर कीजिएगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप एंड फेसबुक ग्रुप्स में, ताकि वो भी बना के इंजॉय कर सकें। मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, मैं हमेशा से आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स, ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.